ये देखो क्या है ये, मेरे को तो पसंद नहीं आई यार ये चीज़ Hyundai यार, सॉरी। हेलो Bhaiyo, तो कैसे हो आप सभी लोग। मैं ShuBham SHARMA अपने एक नए video में आपका स्वागत करता हूं। तो Bhaiyo आज हमारे सामने जो गाड़ी है ना, उसको कोई भी इंट्रोडक्शन की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि आज हमारे सामने है i20 की n line variant, जिसकी थर्ड जनरेशन हमारे सामने आज हम बात करने वाले हैं, ठीक है। यार ये गाड़ी जो एक ऐसी गाड़ी है जो कि एक प्रीमियम हैचबैक सेगमेंट में है ना, अपना एक अलग से नाम बना रखा है इसने। और n line variant में आपको सिर्फ एक ही इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि आपको पेट्रोल इंजन देखने को मिलता है। ये हमारा एन एट वेरिएंट है। अब बात करते हैं गाड़ी की की के बारे में। इसमें आपको लॉक अनलॉक होल्ड करके रखोगे तो बूट रिलीज हो जाएगी, ओपन नहीं होगी, और एक बीप के लिए दे रखा है। तो अब बात करते हैं गाड़ी के फ्रंट से। तो ऐसा कुछ आपको फ्रंट देखने को मिल जाता है। फ्रंट आपको एलईडी हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं, डीआरएल इंडिकेटर और पियानो ब्लैक फिनिश में आपको ग्रिल देखने को मिल जाती है, Hyundai का लोगो, और ये नीचे आपको पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं गाड़ी के टायर प्रोफाइल के बारे में। इसमें आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स देखने को मिल जाते हैं। बीच में आपको एन की बेजिंग देखने को मिल जाती है, और <laughs> आपको इसमें four all four power brakes देखने को मिल जाते हैं, मतलब डिस्क ब्रेक जिनको बोलते हैं हम, वो देखने को मिल जाते हैं। बात करें गाड़ी के <coughs> लुक वाइज, गाड़ी में कोई शिकायत नहीं है। और इसमें आपको देखो आगे फेंडर पे एन लाइन की बेजिंग भी देखने को मिल जाती है, ठीक है। एक रिक्वेस्ट सेंसर आपको ड्राइवर साइड ही देखने को मिलता है। नीचे आपको रेड इंसर्ट्स देखने को मिल जाता है। बैक लुक के बारे में बात करें तो आपको ऑल एलईडी टेल लैंप्स देखने को मिल जाता है। पीछे भी आपको एन लाइन बेजिंग देखने को मिलती है। वाइपर, रियर वाइपर, डिफॉगर, पीछे Hyundai का लोगो और high mount stop lamp, spoiler और ये स्पार्क शार्क फिन एंटीना। नीचे आपको कैमरा इस साइड नहीं, यहाँ इसके नंबर प्लेट के पास में दिया जाता है, ठीक है। ये आपको ड्यूअल टिप एग्जॉस्ट दे रखा है। ये इसमें कोई भी ऐसी स्पोर्ट्स वाली आवाज़ नहीं आती है। ये आपको सनरूफ। अब बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर्स के बारे में। भाई इंटीरियर में आपको कुछ भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते हैं रेगुलर आपको i20 से। इसमें रेड इंसर्ट्स भी देख दे रखे हैं, वही बॉस के स्पीकर्स वगैरह, और बस जो इसकी इनकी वेन्यू में आते हैं वही, ठीक है। और height adjustable driver side seat आपको देखने को मिल जाती है। लेदराइज सीट जो कि आपको रेड स्टिचिंग के साथ में देखने को मिलती है। इंटीरियर की बात करें, बहुत ही प्यारा इसका इंटीरियर लगता है। रेगुलर i20 से तो बहुत प्यारा लगता है। देखो ऐसा कुछ आपको इसका। तो दोस्तों ऐसा कुछ दिखता है i20 n line N eight का इंटीरियर, जो कि I M T के साथ में आता है, ठीक है। इसमें यार काफ़ी कुछ चेंजेस करके दे रखे हैं। देखो जैसे इसमें गियर नॉब बड़ा प्रीमियम लग रहा है यार मेरे को। I M T है, इसमें देखो आपको कोई भी क्लच वगैरह देखने को नहीं मिलती, दो पेडल देखने को मिलते हैं, एक तो ब्रेक और एक एक्सेलेटर पेडल, ठीक है। और आपको स्टीयरिंग टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों ही देखने को मिल जाता है। यहाँ पे स्टीयरिंग माउंटेड बटन दे रखे हैं, क्रूज कंट्रोल, मतलब सब कुछ तो दे रखा है यार। मतलब टेन इंचेस की आपको टच स्क्रीन दे रखी है। एक सेकंड, ये देखो, वही किया और Hyundai की एक सेम आती है, आपको पता है। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल, नीचे आपको वायरलेस चार्जर दे रखा है। बंद हो जा भाई। ट्वेल्व का सॉकेट, यूएसबी और चार्जिंग के लिए दे रखा है। यार टाइप सी नहीं दे रखा है यार, और में इन्होंने दे रखा है, इसमें नहीं दे रखा, बताओ। वो सॉरी आई टेन उसमें। यार इसकी जो काफ़ी टेक्सचर, ये रेड इंसर्ट दे रखे हैं ना, काफ़ी अच्छा लग रहा है एक्चुअल में। और ब्लैक इंटीरियर जो चूज किया है ना Hyundai ने, बहुत अच्छा। एक पार्ट शेयरिंग तो है वो मैं मानता हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पे ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, ऑटोमेटिक वाइपर्स नहीं देखने को मिलते हैं। और Hyundai के कैमरे की क्वालिटी आप जानते ही हो, बहुत अच्छी होती है। और यार यहाँ पे एक व्यू का बटन दे रखा है, देखो इसको अगर क्लिक करते हैं कुछ भी नहीं हो रहा, ठीक है। और स्पेस वही सेम डायमेंशन आपको अगर देखने को मिलते हैं, ये बीच में आपको आर्मरेस्ट वगैरह देखने को मिल जाता है। इसमें आपको सनरूफ भी एड्रॉन देखने को मिल जाती है, जो कि आपको पता है मुझे बिल्कुल भी नहीं पसंद है। ये ऑटोमेटिक आपको I R V M देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों यार काफ़ी कुछ अच्छा सा मेरे को डिसेंट सा इंटीरियर ऐसे कुछ आपको एम आई डी देखने को मिल जाती है। यहीं पे देखो इधर आपको टेकोमीटर देखने को मिल जाता है, इधर आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाता है, डिजिटल भी शो कर देता है, इधर भी डिजिटल शो कर देता है। इधर आपको एवरेज वगैरह, फ्यूल इकोनॉमी वगैरह जो भी है आप सब जानते हो। बाकी आप जानते हो ये पब्लिक है, पब्लिक सब कुछ जानती है, ठीक है। तो ऐसी कुछ है और ये आपको सब कुछ यहाँ पे कंट्रोल्स वगैरह देखने को मिलते हैं। ये देखो क्या ही चाहिए यार ज़िंदगी में, सब कुछ बढ़िया मिल रहा है, ठीक है। यहाँ पे आपको कोई भी मिरर वगैरह देखने को मिलता है और यहाँ पे आपको मिरर देखने को मिलता है जिसमें कि लाइट नहीं है यार। ये आपको तकरीबन Hindustan hyundai पे ग्यारह लाख अट्ठारह हजार के एक शोरूम प्राइस पे देखने को मिलती है, ठीक है। जिसमें आपको यहाँ पे वो नहीं रखा। ये देखो क्या है ये, मेरे को तो पसंद नहीं आई यार ये चीज़ Hyundai यार, सॉरी, लेकिन ये चीज़ पसंद नहीं आई। ये देखो ग्रैब हैंडल्स अच्छे हैं, ग्रैब हैंडल क्वालिटी, और यहाँ पे बंद बंद कर सकते हो यार। अगर गर्मी रहेगी ना इसमें, गर्मियों का टाइम जैसा आ रहा है तो बहुत गर्मी लगेगी, ठीक है। अब सर्दी में मैं video बना रहा हूँ, मैंने कुछ नहीं पहन रखा है, एक स्वेटर पहन रखा है, उसमें मुझे गर्मी लग रही है अभी से ही, ठीक है। और बाकी है ये हैंड ब्रेक है, टू कप होल्डर्स। अब मैं पीछे को जाकर बताता हूँ, वायरलेस चार्जर आपको देखने को मिल जाता है। पीछे को जाकर बात करते हैं इसके बारे में। यार लेग रूम वगैरह की बात करूँ, लेग रूम ठीक है और अंदर थाई सपोर्ट थोड़ा सा कम लग रहा है मेरे को, लेकिन एसी वेंट्स भी दे रखे हैं पीछे को। यहाँ पे थोड़ा बहुत फोन वगैरह रखने को स्पेस और चार्जिंग सॉकेट, और पीछे को यहाँ पे आपको केबिन लाइट भी देखने को मिल जाती है। इसको आप बंद नहीं कर सकते अगर आपका गेट खुला हुआ है तो। आई थिंक मेरा गेट खुला हुआ है, नहीं कोई और सा गेट खुला है, छोड़ो जो भी है, मेरी टेंशन नहीं है। और यहाँ पे आपको देखो रेड इंसर्ट देखने को मिल जाते हैं, एक सॉफ्ट टच नहीं दे रखा है यार, मतलब जो क्वालिटी सेलेक्ट मटेरियल है ना, ये देखो काफ़ी अलग सा है और मतलब यहाँ पे देखो सॉफ्ट टच दे देते ना तो काफ़ी अच्छा लगता, काफ़ी प्रीमियम ये लगता। और यहाँ पे देखो सीटों में रेड इंसर्ट्स दे रखे ना, काफ़ी अच्छे लग रहे हैं। बात करते हैं पीछे के इसके, सॉरी आगे के इसके डैशबोर्ड के बारे में। ऐसा कुछ आपको इसमें देखने को मिलता है जो कि काफ़ी एक्चुअल में काफ़ी बढ़िया लग रहा है यार। ठीक है, अब बात करते हैं गाड़ी के पीछे बूट स्पेस के बारे में। डायमेंशन वाइज वगैरह सब कुछ गाड़ी सेम है, बस फीचर्स का फेर फेर है ना। यार ये तो डायलॉग बन गया, डायमेंशन वाइज सब कुछ गाड़ी सेम है और बस फीचर्स का हेर फेर है। तो बात करते हैं पीछे को जाके।
तो दोस्तों बात करते हैं आप गाड़ी के बूट स्पेस के बारे में, ठीक है। इस गाड़ी में आपको 311 लीटर्स का बूट स्पेस देखने को मिल जाता है, जो कि मेरे हिसाब से एक प्रीमियम हैचबैक के हिसाब से काफ़ी अच्छा बूट स्पेस आपको देखने को मिल जाता है। बात करें गाड़ी के स्पेयर व्हील के बारे में, जो कि आपको एक इंच छोटा देखने को मिल जाता है, मतलब कि पंद्रह इंच का आपको स्टील रिम देखने को मिलता है। यहाँ पे आपको बूट को ग्रैब करने के लिए देख रखा है, ठीक है। तो दोस्तों अब बात करते हैं गाड़ी के मेन फीचर के बारे में, जो कि इसको लोग जिसके लिए खरीदते हैं, ठीक है। इसके इंजन स्पेसिफिकेशंस के बारे में। इस गाड़ी में आपको एक हज़ार सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि आपको 118 के बीएचपी और एक सौ बहत्तर न्यूटन मीटर का टॉर्क निकाल के देता है, जो कि यार मेरे हिसाब से काफ़ी कम है। जिस हिसाब से प्राइस बोल के ले रहे हैं ना नॉर्मल रेगुलर i20 से, उस हिसाब से मेरे को काफ़ी कम लगता है, ठीक है। अब जो इसका मेन बात करते हैं गाड़ी के फ्यूल टैंक के बारे में, इसमें आपको सैंतीस लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी देखने को मिल जाती है, जो कि आपको सत्रह का एवरेज निकाल के देती है, ठीक है। मतलब सिटी माइलेज बारह और हाईवे माइलेज आपको सत्रह की देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो ऐसी कुछ थी i20 N line, आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख के जाता ना। video लगी अच्छी लगी तो, तो दोस्तों video अच्छी लगी तो video को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना नए नए वीडियोस देखने के लिए। Thank you so much.